नमस्कार दोस्तों, Thugs of Gujarat अगर नेटफ्लिक्स या कोई ओटीटी प्लेटफॉर्म चाहे तो इस नाम से गुजरात के ठगों पर सनसनीखेज सीरीज बना सकता है। गुजरात के ठगों की असली कहानियों और किरदारों पर यह सीरीज बहुत हिट हो सकती है। काल्पनिक कहानियों पर ठग्स ऑफ हिंदुस्तान और ठग्स ऑफ अमेरिका जैसी फिल्में तो पहले भी बनी हैं, लेकिन वेब सीरीज के निर्देशकों को Thugs of Gujarat का आइडिया मैं दे रहा हूं। ये सीरीज गुजरात के असली रियल लाइफ ठग पर बन सकती है। ये सारे चेहरे जो हमारी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं गुजरात के ठगों के हैं। जी हां, गुजरात के ठगों के, एक से बढ़कर एक ठग। अमिताभ बच्चन की फिल्म शराबी में एक डायलॉग है, मूछें हो तो नत्थूलाल जैसी वरना ना हो। पकड़े जाने से पहले तक गुजरात के इन ठगों को देखकर यही कहा जा सकता है, कॉन्फिडेंस हो तो गुजरात के ठगों जैसा वरना ना हो। कोई फर्जी जज बनकर बाकायदा अदालत लगाकर लोगों को कई साल तक ठगता रहा, तो कोई खुद को पीएमओ का अधिकारी बताकर गुजरात से लेकर दिल्ली और कश्मीर तक में सबको ठगता रहा। कोई bjp अध्यक्ष का पीए बताकर खुद को bjp विधायकों को चूना लगाता रहा, तो कोई खुद को गुजरात में आईएएस अधिकारी बताकर रौब गांठता हुआ गोरख धंधा करता रहा। फर्जी आईपीएस अधिकारी, फर्जी आईएएस अधिकारी, पीएमओ का फर्जी अधिकारी, फर्जी जज, फर्जी अदालत और फर्जी पीओ पीए। इतना फर्जीवाड़ा गुजरात में ही क्यों हो रहा है भाई? और अगर इतने फर्जीवाड़ा करने वाले ठग नटवरलाल गुजरात में पकड़े गए तो न जाने कितने और होंगे जो आज भी गुजरात से या गुजरात में ऑपरेट कर रहे होंगे। इसलिए हमने आज के शो का नाम दिया है Thugs of Gujarat. एक तरफ मोदी जी विश्वगुरु बनने में जुटे हैं, दुनिया भर में भारत का झंडा बुलंद करने के लिए जी जान लगाए बैठे हैं, दूसरी तरफ गुजरात के ये ठग अपने कारनामों से गुजरात का नाम बदनाम कर रहे हैं। मोदी जी करें भी तो करें क्या? गुजरात के ऐसे ऐसे ठग पकड़े जा रहे हैं कि पूछिए मत। पीएमओ और जेपी नड्डा का नाम लेकर भी ठगी कर रहे हैं। ठगी के ऐसे ऐसे तरीके, तभी तो मैंने कहा कि Thugs of Gujarat पर सीरीज बन सकती है। अलग अलग स्टोरी, अलग अलग कहानियां, अलग अलग एपिसोड। हाल के सालों में गुजरात के ठगों के किस्से लगातार सुर्खियों में बने हैं। इन ठगों ने अपना धंधा तो शुरू किया गुजरात से, लेकिन इनके लिए जब गुजरात की सरहदें छोटी पड़ने लगी तो दूसरे राज्यों में हाथ मारने लगे। गुजरात का नाम सुनकर ऐसे भी किसी भी राज्य की पुलिस उस पर हाथ रखने से सौ बार सोचती है अगर वो कहता है कि मैं गुजरात से आया हूं। वजह आप समझते हैं, पता नहीं कि इसका कनेक्शन कितनी दूर तक निकल जाए। जैसे पीएमओ का अधिकारी बनकर बड़े बड़े अधिकारियों को ही अपनी धौंस में लेने वाले kiran patel के मामले में हुआ था। एक एक करके गुजरात के इन ठगों के बारे में आज हम आपको बताते हैं, गौर से सुनते जाइए। वैसे हाल के दिनों में गुजरात से drugs की खेप भी बहुत बरामद हो रही है, लगातार खबरें आ रही हैं, हेडलाइंस में जानकारियां आ रही हैं। बाहर से अरबों का ड्रग गुजरात के पोर्ट और एयरपोर्ट पर पहुंच रहा है, फिर वहां से देश के बाकी हिस्सों में भेजा जा रहा है। तमाम विपक्षी नेता सवाल उठा रहे हैं कि drugs की इतनी बड़ी बड़ी खेप गुजरात में ही क्यों उतर रही है। गुजरात के तस्करों पर, ड्रग तस्करों पर, drugs के जाल पर विस्तार से हम किसी दूसरे एपिसोड में बात करेंगे। आज तो बात करते हैं Thugs of Gujarat पर। गुजरात की राजधानी गांधीनगर से जज बनकर ठगी करने वाली एक ताजा खबर आई है। खबरों के मुताबिक गांधीनगर निवासी सैंतीस वर्षीय मॉरिस सैमुअल पांच साल से फर्जी जज बनकर अदालत लगा रहा था। विवादित मामलों में फैसले देकर मोटा माल कमा रहा था। इस फर्जी जज ने लोगों की सौ एकड़ जमीन भी हड़प ली थी। दैनिक भास्कर के मुताबिक मॉरिस सैमुअल ने फर्जी ट्रिब्यूनल बनाया, खुद को उसका जज यानी आर्बिट्रेटर बनाया और गांधीनगर में ऑफिस खोलकर उसे अदालत जैसा लुक दे दिया। सब कुछ वैसे ही वहां सेट किया गया जैसे किसी अदालत में होता है, ताकि अगर कोई वहां आए, कोई मुवक्किल आए, कोई क्लाइंट आए, तो पहली नजर में उसे लगे कि वो अदालत में ही पहुंचा है। उस फर्जी अदालत में यह ठग साथी वकीलों को खड़ा करवाकर मुकदमों में जिरह करवाता था ताकि दूसरे पक्ष को कोई शक न हो। तमाम अखबारों में छपी खबरों से पता चला है कि यह फर्जी अदालत पांच साल से चल रही थी। सोचिए जरा, गांधीनगर में, गुजरात की राजधानी में। मैं तो सोचकर हैरान हूं कि आखिर पांच साल तक कोई जज बनकर, फर्जी जज बनकर, आर्बिट्रेटर बनकर अदालत लगाकर ठगी कैसे कर रहा था और इतनी जमीनों पर कब्जा कैसे कर रहा था, कैसे फैसले सुना रहा था। कहा जा रहा है कि मॉरिस सैमुअल उन लोगों को फंसाता था जिनकी जमीनों को लेकर कोई विवाद सिविल कोर्ट में पेंडिंग होते थे। पुलिस के अनुसार अपने क्लाइंट से इन मामलों को सॉल्व करने के लिए एक निश्चित फीस लेता था। पहले फंसाता था, फिर कहता था हम तुम्हारा जो जमीन का विवाद है उसको सॉल्व करेंगे। और जो मॉरिस सैमुअल था, लोगों के सामने खुद को कोर्ट द्वारा नियुक्त आधिकारिक मध्यस्थ यानी आर्बिट्रेटर के रूप में पेश करता था। इसके बाद वो क्लाइंट्स को अपने गांधीनगर स्थित दफ्तर पर बुलाता था, जो वही फर्जी अदालत, देखने में कोर्ट जैसा उसका दफ्तर। कोर्ट में उस फर्जी जज या फर्जी आर्बिट्रेटर जो भी कहे, उसी के कुछ साथी वकील होते थे। फर्जी दलीलें दी जाती थी, माहौल पूरा बनाया जाता था और वो आर्बिट्रेटर बनकर या ट्रिब्यूनल के अधिकारी के रूप में फेवरेबल ऑर्डर सुना देता था अपने क्लाइंट को। और इस तरह से उस ग्यारह फैसले उस जज ने, उस सैमुअल ने, उस फ्रॉड ने सुनाए थे। खबरों के मुताबिक ठग मॉरिस सैमुअल को असली कोर्ट के रजिस्ट्रार ने एक मामले में पकड़ा। मामला जिला कलेक्टर के अधीन एक सरकारी जमीन से जुड़ा था। सैमुअल के मुवक्किल ने इस पर दावा किया और पालंडी इलाके के ज-, की जमीन के लिए सरकारी दस्तावेजों में अपना नाम दर-, दर्ज करवाने की कोशिश की। इसके बाद ठग ने फर्जी अदालती कार्रवाई शुरू की।
अपने मुवक्किल के पक्ष में एक आदेश दिया, जिसमें कलेक्टर को उस जमीन के दस्तावेजों में मुवक्किल का नाम दर्ज करने का निर्देश दिया। सोचिए जरा, आदेश को लागू करने के लिए मॉरिस ने दूसरे वकील के जरिए सिविल कोर्ट में भी अपील की। इसमें वही आदेश अटैच किया जो उसने जारी किया था, यानी असली कोर्ट में नकली आदेश की कॉपी लगा दी। हिम्मत देखिए। इससे कोर्ट के रजिस्ट्रार को शक हुआ कि ये मॉरिस न तो जज है, न इसका आदेश सही है, कुछ फर्जीवाड़ा है। और उसके बाद गुजरात के पुलिस स्टेशन में सिविल जज हार्दिक देसाई द्वारा लिखित शिकायत के आधार पर एफआईआर दर्ज की गई और हार्दिक देसाई मौजूदा वक्त में अभी अहमदाबाद की सिविल कोर्ट में रजिस्ट्रार हैं। पुलिस ने इस मामले में जांच की और उस फर्जी जज को गिरफ्तार किया। कई धाराएं, फर्जीवाड़े की धाराएं उसके खिलाफ लगा दी गई हैं। गुजरात के फ्रॉड जज की कहानी तो बिल्कुल ताजा है, लेकिन अगर थोड़ा पीछे जाएं तो गुजरात के ठगों की लंबी लिस्ट है, जिन्होंने ठगी के नए नए तरीके ईजाद किए हैं और ठगी के क्षेत्र में काफी नाम कमाकर सलाखों के पीछे चले गए। इस शो का नाम Thugs of Gujarat मैंने यूं ही नहीं दिया है। गुजरात के ही एक ठग ने खुद को bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा का पीए बताकर अलग अलग राज्यों के 28 bjp विधायकों को अपने जाल में फांस लिया था। उस ठग का नाम है नीरज सिंह राठौर। गुजरात के मोरबी का रहने वाला नीरज सिंह राठौर bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा की सिफारिश से bjp विधायकों को मंत्री पद दिलवाने का झांसा देता था, ऐसा दावा करता था। नीरज सिंह ने महाराष्ट्र के छह विधायकों को शिंदे सरकार में कैबिनेट पद दिलाने के नाम पर उनसे लाखों की मांग की थी। कुछ विधायकों से उसने लाखों वसूल भी लिए थे। महाराष्ट्र के एक bjp विधायक को जब नीरज सिंह पर शक हुआ तो यह ठग पकड़ा गया। शिकायत हुई, पुलिस ने दबोच लिया। जरा सोचिए, नीरज खुद को जेपी नड्डा का पीए बताकर देश के कई राज्यों के bjp विधायकों से संपर्क में था। पिछले साल वो पकड़ा तो गया, लेकिन पता नहीं उसने कितने लोगों को कितना चूना लगाया होगा। अगर कोई ठग देश की सत्ताधारी पार्टी के अध्यक्ष के नाम पर ठगी करे और वो भी गुजरात का निकले तो Thugs of Gujarat में कुछ तो खास है। जैसे गुजरात के मोरबी का रहने वाला नीरज राठौर नड्डा का पीए बनकर bjp विधायकों को ठग रहा था, वैसे ही अहमदाबाद का रहने वाला महाठग kiran patel खुद को पीएमओ का बड़ा अधिकारी बना बताकर बहुत से लोगों को ठग रहा था। काम कराने और काम दिलाने के नाम पर बड़े बड़े खेल कर रहा था, बड़े बड़े ठेके दिलाने के नाम पर पैसे की वसूली कर रहा था, उगाही कर रहा था। बाकायदा उसने एक विजिटिंग कार्ड छपवा रखा था। गुजरात से जब उसका काम बहुत विस्तार पकड़ने लगा, वहां बहुत हाथ साफ कर लिया, तब वो कश्मीर पहुंचा। उसके झांसे में कश्मीर के कई अधिकारी आ गए। पीएमओ का एडिशनल डायरेक्टर मानकर उसे श्रीनगर दौरे के दौरान वीआईपी सुरक्षा दी गई। kiran patel को सरकारी मेहमान बनाकर बुलेट प्रूफ गाड़ी मुहैया कराई गई। उसके साथ हथियारबंद दस्ते चला करते थे। पुलिस ने ऐसा इंतजाम किया था क्योंकि उसने माहौल ही ऐसा बनाया था।
कश्मीर के कई अधिकारियों को पीएमओ में अपनी नियुक्ति का धौंस दिखाकर kiran patel किसी बड़ी धोखाधड़ी की तैयारी में था। तभी श्रीनगर के एक पुलिस अधिकारी को शक हुआ। पीएमओ में पूछताछ के बाद उसकी पोल खुली और एक पांच सितारा होटल से नाटकीय ढंग से उसकी गिरफ्तारी हुई। kiran पटेल की गिरफ्तारी के वक्त हमने एक वीडियो विस्तार से बताया था, आप चाहें तो वो देख सकते हैं ताकि आपको पता चले। लेकिन ऐसे ठगों की लंबी लिस्ट है, जैसा मैंने कहा, सिर्फ आप आईएएस, आईपीएस ऐसे फर्जी आप सर्च करेंगे तो गूगल पर ऐसी बहुत सारी कहानियां निकलेगी। इसका मतलब Thugs of Gujarat में कुछ तो है। गुजरात के अलग अलग इलाकों से आए दिन फर्जी आईएएस और फर्जी आईपीएस बनकर ठगी का धंधा करने वाले गिरफ्तार होते हैं। समझ में नहीं आता कि पूरे जलवा जलाल के साथ आईपीएस और आईएएस अधिकारी बनकर ऐसे नटवरलाल कैसे लंबे समय तक ठगने में और चूना लगाने में कामयाब हो जाते हैं। क्या खास बात है Thugs of Gujarat में। ऐसे ठगों की कहानी एक एक करके अगर बताने लगूं गुजरात के ठगों की कहानी, तो दो घंटे का वीडियो भी छोटा पड़ जाएगा। अभी कुछ दिन पहले गुजरात से डिजिटल अरेस्ट करने वाले एक रैकेट का पर्दाफाश हुआ। एक सप्ताह पहले 18 लोगों की गिरफ्तारी के बाद खुलासा हुआ कि इस गिरोह ने हर रोज 10 करोड़ की ठगी का टारगेट रखा था। जी हां, हर रोज 10 करोड़ की ठगी, इतना बड़ा टारगेट। इस गैंग से पूछताछ में कई खुलासे हुए। पता चला कि इस गैंग ने ठगी के 5000 करोड़ चीन और ताइवान भेजे हैं। दैनिक भास्कर में एक खबर छपी है। ये गैंग ठगी के लिए गेमिंग ऐप, शेयर बाजार इन्वेस्टमेंट और डिजिटल अरेस्ट जैसी तरकीबें अपनाता था। पकड़े गए 14 गुजराती थे, बाकी 4 ताइवान। इंटरनेशनल कनेक्शन भी है। 14 गुजराती, 4 ताइवान के, सेंटर गुजरात। देश भर में इन पर करीब 450 मुकदमे दर्ज हैं। ये ठग सीबीआई और साइबर अधिकारी बनकर, साइबर क्राइम अधिकारी बनकर ठगी का टारगेट पूरा करते थे। ठगी के लिए जो तरीके इस्तेमाल किए जाते थे उसके बारे में मैंने कई पन्ने जब पढ़े, कई खबरें पढ़ी, तब समझ में आया। और अगर मैं आपको विस्तार से समझाने लगूं तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए संक्षिप्त में इतना समझिए कि ये Thugs of Gujarat के कारनामे हैं। अब आपको गुजरात में हुए एक बीस हजार करोड़ के बड़े खेल के बारे में भी बताता हूं। यह पूरा घोटाला हुआ गुजरात के गांधीनगर में, जहां मुलसाना में 2300 बीघा जमीन को फर्जीवाड़े से हड़पने का भंडाफोड़ हुआ। 25 जुलाई 2023 को gujarat samachar की वेबसाइट के मुताबिक इस घोटाले में सबसे बड़े विलन बताए गए उस वक्त के जिला कलेक्टर एस के लांगा, जिन्हें पिछले साल 11 जुलाई को माउंट आबू से गिरफ्तार किया गया। gujarat samachar के मुताबिक मुलसाना में साल 1918 में पटेल और सिद्दी परिवारों ने अपनी जमीन गौशाला के लिए दान की थी, लेकिन सरकार के स्वामित्व वाली इस जमीन को घोटालेबाजों ने निजी संपत्ति बना दिया। सरकारी फाइलों में कृषि भूमि के तौर पर दर्ज इस जमीन को मिलीभगत से गैर कृषि योग्य जमीन बना दिया और फिर इसे बेचने का खेल सामने आया। gujarat samachar ने ही अपने सूत्रों के हवाले से इस घोटाले पर लिखा कि 2019 लोकसभा चुनाव से पहले ये पूरी साजिश रची गई। इसमें ऊपर से नीचे तक के अधिकारी, राजनेता और बिल्डर शामिल थे। बकौल gujarat samachar.
गुजरात से लेकर दिल्ली तक बड़े बड़े लोगों को इसकी खबर थी, लेकिन सारा दोष एसके लांगा पर मटकर मामले को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। यानी एक लाइन में कहें तो बड़ी मछलियों को बचाया गया। ऐसा क्यों हुआ? किसकी मिलीभगत से हुआ, या किसके इशारे में पर हुआ, या किसके दबाव में हुआ, या क्यों हुआ? कौन कौन इसमें बचाए गए? इन सवालों का जवाब आज भी नहीं मिला है। गुजरात के कई ठग सलाखों के पीछे पहुंच चुके हैं, लेकिन अभी भी गुजरात की एजेंसियों को ऐसे कई ठगों की तलाश है जो आज भी लोगों को अपने जाल में फंसाकर टारगेट कर रहे हैं। 16 सितंबर 2024 को टाइम्स ऑफ इंडिया की ये रिपोर्ट बताती है कि गुजरात में जमीन घोटाले का एक बड़ा रैकेट चल रहा है, जिसके भांडाफोड़ के लिए अब सीआईडी को लगाया गया। ये गैंग जमीन की खरीद फरोख्त में मोटे प्रॉफिट का झांसा देकर लोगों को फंसाता है। ठगी का यह भी एक तरीका है और अजब गजब तरीके हैं। Thugs of Gujarat की अगर बात करें तो इनकी जद में सिर्फ भारत नहीं है, सिर्फ इंडिया नहीं है, किसी सरहद से बंधे नहीं है, भारत की चौहद्दी के बाहर भी इनका कारोबार है, धंधा है, विदेशों तक डंका बजा रहे हैं। 21 अगस्त 2024 को बिजनेस स्टैंडर्ड की इस रिपोर्ट के मुताबिक 33 साल के गुजराती शख्स ने अमेरिका के फेक ग्रीन कार्ड बनाकर लोगों को चपत लगा दी, जो खुद को न्यूयॉर्क में इंडियन एम्बेसी का अधिकारी बताकर न जाने कितने लोगों से हजारों करोड़ लेकर उन्हें चूना लगा चुका था। मीडिया रिपोर्ट्स में विस्तार से इस ठगी के बारे में भी खबर छपी है। इतना ही नहीं, 17 मई 2024 को टाइम्स ऑफ इंडिया अखबार में छपी इस खबर के मुताबिक, सुनते जाइए कितनी लंबी लिस्ट है Thugs of Gujarat के किरदारों की। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका में श्वेता पटेल नाम की एनआरआई महिला ने अमेरिकी शख्स को डेढ़ लाख डॉलर यानी करीब सवा करोड़ की चपत लगा दी। तब पता चला कि 42 साल की श्वेता को वहां की पुलिस ने 9 मई 2024 को गिरफ्तार किया। ऐसे तमाम चेहरे, दर्जनों ठगी के किस्से अलग अलग मीडिया वेबसाइट पर दर्ज है। अभी कुछ दिन पहले, पिछले साल या कुछ महीने पहले खबर आई थी कि टोल प्लाजा तक फर्जी बना दिया गया गुजरात में। जिस सड़क से बहुत सारे अधिकारी, मंत्री, संतरी गुजरते हैं, वहां एक डाइवर्जन किया गया और एक टोल प्लाजा बनाया गया और वो टोल की वसूली होने लगी। सोचिए, कल्पना कोई कर सकता है कि फर्जी टोल प्लाजा हो और वहां जो उस रूट से डाइवर्जन से गुजरे उससे टोल वाले जो वसूले और बाद में पता चले कि टोल प्लाजा फर्जी। तो गुजरात में कुछ भी हो सकता है और कुछ किसी भी तरह से ठगी के तरीके ईजाद करने में आज की तारीख में तो गुजरात नंबर वन है। तो फिलहाल बहुत खबरें हैं ठगों की और Thugs of Gujarat के बारे में रिसर्च में मैं देख रहा हूँ सामने 25-30 पन्नों की और रिसर्च है, लेकिन फिर ये वीडियो भी 3-4 घंटे का होगा, इसलिए फिलहाल स्थगित करते हैं। वहाँ के ठगों के बारे में कुछ और जानकारी, जब और कुछ दिलचस्प ठगी की ताज़ा जानकारी आएगी तो फिर एक बार विस्तार से बात करेंगे। फिलहाल नमस्कार।